Hey guys, welcome to my channel Way to Winners. I am Vaishali. So guys, आज मैं आपके लिए फिर से नई रिक्रूटमेंट लेकर आई हूँ जो निकली है IBPS के अंदर, यानी Institute of Banking Personnel Selection. ठीक है, जो IBPS है हमेशा बैंकिंग की जो रिक्रूटमेंट है वो कंडक्ट करवाता है। इस बार यहाँ पर निकली है जो वैकेंसीज यहाँ पर आई हुई है वो है रिक्रूटमेंट ऑफ क्लर्क, यानी आपकी क्लर्क लेवल की वैकेंसीज निकली हुई है। इस वीडियो में इस क्लर्क वैकेंसी के बारे में हम पूरी डिटेल में बात करेंगे। पार्टिसिपेटिंग ऑर्गेनाइजेशन यानी किस किस बैंक में आपकी जो क्लर्क लेवल की वैकेंसी निकली हुई है उन सभी बैंकों के नाम यहाँ पर आपको दिए गए हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, Bank of Baroda, Bank of Maharashtra, Canara Bank, Central Bank of India, Indian Bank, Indian Overseas Bank, Punjab National Bank, Punjab and Sind Bank, UCO Bank, Union Bank of India. देखिए इतने सारे बैंकों में यहाँ पर क्लर्क लेवल की वैकेंसी निकली हुई है। ठीक है, तो इनमें से आपकी कहीं भी जो जॉब है बाद में जो लगेगी इन्हीं सभी बैंकों में से किसी एक जगह पे आपकी जॉब है वो लगेगी। ठीक है, बाकी बात करते हैं टेंटेटिव डेट्स की, यानी जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। 2 सितंबर यानी 2 सितंबर से ये फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं फिल होने और 23 सितंबर यानी 23 सितंबर तक आप इसको फिल कर सकते हैं। जो प्रीलिम्स एग्जाम होगा उसकी डेट भी आपको दी गई है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं 5, 12 और 12 और 13 को यहाँ पर आपका एग्जाम होने वाला है, यानी 5 दिसंबर, 12 दिसंबर और 13 दिसंबर को आपका प्रीलिम्स एग्जाम होगा। उसके बाद प्रीलिम्स एग्जाम का जो रिजल्ट आएगा वो भी आपको डेट यहाँ पर दी गई है, 31 दिसंबर को आपका प्रीलिम्स एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा। मेंस एग्जाम की भी यहाँ पर आपको डेट दी गई है, 24 जनवरी 2021 को आपका मेंस एग्जाम होगा। ठीक है, बाकी जो आगे की जो डेट है, कब इसका रिजल्ट आएगा फाइनल, कब इसका इंटरव्यू होगा, उसकी डेट आपको बाद में दे दी जाएगी। बाकी अभी इतनी जो डेट्स दी हैं इसको आपको ध्यान में रखना है। देखिए एज की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम आपकी 20 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 28 ईयर यहाँ पर मांगी गई है। बाकी रिलैक्सेशन जैसे अदर पोस्ट में आपको मिलता ही है, जैसे SC ST वालों को 5 साल का, अदर बैकवर्ड क्लास यानी OBC वालों को 3 साल का, PWD यानी पर्सनल विद डिसेबिलिटी वालों को यहाँ पर 10 साल का, ऐसे ही अलग अलग कैटेगरीज के लिए यहाँ पर अलग अलग रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको मिल जाता है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए आपका हमेशा यहाँ पे ग्रेजुएशन पास मांगा जाता है। अगर आप ग्रेजुएट पास हैं तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपने कोई भी स्ट्रीम से पास किया हो ग्रेजुएशन, आर्ट से, कॉमर्स से या साइंस से, किसी भी स्ट्रीम से आप पास हो, बस आप ग्रेजुएट पास होने चाहिए, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कि गाइस यहाँ पर आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो दिया गया है कि प्रीलिम्स एग्जाम में आपका क्या क्या पूछा जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपसे इंग्लिश लैंग्वेज पूछी जाएगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ्स आपसे पूछी जाएगी, रीजनिंग आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। और नंबर ऑफ क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके 100 हैं। बाकी अलग अलग सेपरेट किया गया है कि 30 क्वेश्चन आपसे इंग्लिश से पूछे जाएंगे और 35 न्यूमेरिकल एबिलिटी मैथ्स से पूछे जाएंगे और 35 आपके रीजनिंग से पूछे जाएंगे। मैक्सिमम नंबर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर 100 ही है। ठीक है, आपका यानी एक क्वेश्चन का एक मार्क्स रहने वाला है और सेपरेटली यहाँ पर आपकी जो टाइम ड्यूरेशन है वो यहाँ पर बांटी गई है।
इंग्लिश को करने के लिए आपको 20 मिनट्स मिलेंगे, मैथ्स को 20 मिनट्स, रीजनिंग को भी 20 मिनट्स, यानी आपके टोटल हो जाते हैं 60 मिनट, यानी 1 आवर, यानी 1 घंटा आपको मिलने वाला है, ठीक है। प्रीलिम्स आप जैसे ही क्वालिफाई कर लेंगे आपका मेंस एग्जाम होगा। मेंस में आपसे देखिए इस थोड़े अलग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। जनरल या जो फाइनेंस अवेयरनेस के जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे पूछे जाएंगे, जनरल इंग्लिश पूछी जाएगी, रीजनिंग पूछी जाएगी और साथ में आपकी कंप्यूटर भी पूछी जाएगी और मैथ्स थोड़ी आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। ये आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप यहाँ पे देख सकते हैं, 190 आपके टोटल क्वेश्चंस होने वाले हैं। मैक्सिमम मार्क्स आपके 200 यहाँ पर रहने वाले हैं। अलग अलग टाइम स्लॉट्स में आपका यहाँ पे डिवाइड किया गया है। टोटल आपको 160 मिनट यहाँ पर मिलने वाले हैं। मेन्स एग्जाम के बाद आपका यहाँ पे इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू के बाद आपकी यहाँ पर पूरी कट ऑफ बनती है। कट ऑफ के अंदर अगर आप आ गए तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। बाकी जो ये एग्ज़ाम होगा वो बायलिंगुअल होने वाला है, यानी हिंदी और इंग्लिश में आपका दोनों में एग्ज़ाम होगा। बाकी मैं आपको बता चुकी हूँ आपको अप्लाई कैसे करना है। आपको ये ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। 2 सितंबर से 23 सितंबर के बीच में ही आपको इसको अप्लाई करना है। यहाँ पर 175 SC ST वालों के लिए है और 850 यहाँ पर जनरल OBC candidates के लिए है। सो गाइस आज के लिए इतना ही था। इस वीडियो में मैंने आपको जितनी भी एसेंशियल इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको पूरी दे दी है। बाकी आप अगर इस नोटिफिकेशन को पूरा अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना है। वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो गाइस प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट जॉब अपडेट्स मैं आपके लिए लाते रहती हूँ। तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना है। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, घर पे ही रहिए, सुरक्षित रहिए। Take care guys.